First Bite की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राइज़क है KMC Health City and KMC Cancer Institute उत्तिरी भारत का आधुनिक्तम सुविधाओं से यूगत चिकित सा संस्थान बाकपत रोड मेरट मैतन उशर्मा स्वाज़त करती हूँ आप सभी का हमारे चानल First Bite में आई नज़र डालते हैं एक एहम खबर की और मेरट का लिसारी गेट इलाका गैर कानूनी गतिविदियों के संचालन का अड़ा बन चुका है जानवरों की अवेद रूप से कटाई के बाद अब ताजा मामला पेट्रोलियम पदार्तों के अवेद भंडारन का सामने आया है दो साल से ये काला धंदा बेख़फ चल रहा था पुलिस को भी इसकी जानकारी थी और सुसाइटी को भी लेकिन इस अवेद भंडारन पर रोग नहीं लप पाई नतीजा आज भिशन आज के रूप में सामने आया है इस गोदाम में आज सुबा आँग लग गली जोलनशीन केमिकल होने के कारण कुछी पल में आग नहीं विक्राल रूप थारन कर लिया आग की चपेट में आने से गोदाम मालिक कलवा वेक मजदूर बुरी तरह से जुलस कए है पुलिस के डर से दोनों ही जुलसे लोग किसी अस्पताल में भरती हो गए है पुलिस उनकी तलाश कर रही है मौके पर मौजू तरार एहमद नहीं यह जानकारी दी भी दो-तीन दिन से यह रेगुलर मतलब सुनने में आ रहा था कि इनको डेली यहां से बंद कराया जा रहा था जो सूचना है यहां से बस्ती वालों ने भी कि दो-तीन दिन से इसको बिलकुल रोक रखा था लेकिन क्या हुआ आज यह घटना हुई कि इसमें जो मालिक थे वो भी और एक बंदे और थे दो बंदे थे अंदर अचाना किसी तरह से आग लगी उसमें जिसकी वजह से डेड़ एक डेड़ घंटे पूरी आग फैली बहुत बढ़िया करके इसमें हाला के मैं तो यही कहूंगा कि यहां बस्ती के अंदर नहीं चलना चाहिए गैर कानूनी है और यह बस्ती वाले बिचारे हर तरह से उनको मना ही करते हैं लेकिन मना करने के बावजूद भी वो नहीं माने आज इसका माम लवा फायर ओफिसर संदोश कुमार राय ने यह जानकारी दी और आप फूरी तरह से बुझा दी गई है इस खबर में फिलाल इतना ही ऐसी खबरों के लिए बने रहे हमारे चानल फर्स्ट वाइट के साथ साथ ही हमारे चानल को सब्स्राइब करें और बलाएकर दबाना ना भूले